मुझे इस बात का सज्ञान नहीं है क्योंकि मैं छेत्र में हूं और पहले भी मिली है कहीं बार और अबी भी मिल रही है तो इसमें कोई रोक टोक तो है नि कोई भी किसी से भी मिल सकता है पर अगर बीचेपी की प्रक्यासिती रूप में अगर मेंपुरी में उपासी है तो कैसी राल देख रही है मैं समझती हूँ कि समाजवादी पार्टी बहुत मज़्यूती से मेंपुरी लड़ रही है और लोगों का सहयोग, प्यार और साथ मिल रहा है जेडियू ने बड़ा अजीब सा बयान दिया है चुनाए उन्होंने काया कि कोई एक क्यक्ति आया था और हमने उस लिफाफे को खोला तो दस क्रोन का बॉंड लिए तो जेडियू का मामला है और जैसे कि जो भी एलेक्ट्रोल बॉंड को लेके सच्चाई सामने आनी चाहि समाजबादी पार्टी का समयरा करता रहें समीट ने ता भी एक केसे बात केबिने मंतरी जैवेशी ने एक अपने इंटर्वू म कहा भी है कि इस जीते ही तो समाजबादी पार्टी लेकिन हमारा वोट निकला नहीं है तो एक तरह की clarity होनी चाहिए भलाई EVM सही हो तो भी लोग चाहते हैं गाओं के लोग चाहते हैं शहरी लोग चाहते हैं कि ballot paper से ही चुनाव हो जितने भी देश हैं पूरी दुनिया में सब जगह ballot paper से ही चुनाव हो रहे है इवियम आई थी उसके बाद वापस लोग ballot paper वे गए हैं क्योंकि लोग के मन में कही ना कही एक शंका का भाव है कि EVM में वोट डालने पे जिनको हम वोट डालते उनको वोट नहीं मिलता है में पुरी में कन्यों जाजी पुनावत कीतनी हुगी निर्वाचन में आप फिर वोई सवाल करें हैं लेक्स करो लेक्स करो जी वाज़ी उच समय ले रहे हैं कुछ विरोधी पाटियां तो कोई जरूर इसमें उनके मन में किसी तरह की शंका होगी इस वज़े से इतना समय लिया जा रहा है मैं चाहती हूं कि सुप्रिंग कोड का अगर इसी तरह का इंटेफेरेंस रहेगा तो बहुत सारी चीजें जो है वो लाइन पे आएंगी जो अभी सब विवस्ता दिख रही है हर एक स्टेप में मैं समझती हूं कि सुप्रिंग कोड जिस तरह का मेर वाला चुनाव भी हुआता पंजाब का अगर सुप्रिंग कोड इंटेफेर नहीं करता तो हमारे जानने वाले बीजेपी के बहुत साइस सांसद है उन्होंने का ता जीते तो हम ही है मेर क्या चुनाव तो इस तरह से गलत तरीके से चुनाव जीतना सही बात नहीं है एक लोग तंत्रत लिए जीतना सही जीतना का चुनाव जीतना सही है